हेलो इस वीडियो में हम फार्मूला टाइप के टेक्स्ट फंक्शन में रिपलेस फंक्शन और रिपीट फंक्शन के बारे में जानेंगे तो सबसे पहले हम यहां पे replace function के बारे में जानेंगे तो अगर हमारे पास कोई old text है उसमें हम कोई character change करना जाते है तो हम यह replace function के दवारा कर सकते हैं जैसे यहां पे यह दिखो यह हमारा old text है यहां पे लिखा हुआ text यह और यह जो हैं यहां पे character है तो अब यहां पे यह लिखा हुआ है जतिन यहां पे two लिखा हुआ है gmail.com तो यहां पे हमने two लिखा हुआ है तो two की जगा हम यहां पे character को change करना जाते हैं इसकी जगा हम यह add symbol यहां पे रखना जाते हैं तो इसको हम replace function के दुवारा कर सकते है तो यह दिखो, इसको हम यहाँ पे to को add symbol में यहाँ पी change करेंगे तो इसको करने के लिए यहाँ पे click करेंगे click करने के बाद equal to यह लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे replace, यह replace यहाँ पे लिखते ही यहाँ यह निचे आ जाएगा replace यहां पर double click करेंगे इसके बाद यहां पर दिये गया old text तो old text जो है यहां से हमने इसको replace करना है तो यह old text यहां पर click करेंगे तो यहां पर इस cell पर click करने के बाद यह cell ने हम यहां पर आ जाएगा a3 इसके बाद comma यह comma लगाया हुआ है आगे यहां पर द यह two जो है six की position में है तो हम यहाँ पे लिखेंगे six यह six लिखा इसके बाद कॉमा लगाएंगे यह कॉमा लगाया इसके बाद यहाँ पे आगे दिया गया है number of character कि कितने character हमने यहाँ पे replace करवाने है तो एक ही character हमने replace करवाना है यह देखो यहाँ पे two के स्थान पर add symbol लिखने के बाद यहाँ पे फिर कॉमा है कॉमा लगाएंगे कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे दिया हुआ है new text तो new text जो है यह है हमारे पास इस cell में इस cell पे click करेंगे यह cell name यहाँ पे आ जाएगा आने के बाद यह bracket बंद है हम यहाँ पे bracket को बंद करेंगे बंद करने के बाद enter प्रेस करेंगे तो enter प्रेस करने के बाद ये लिखो ये जो लिखा था जतिन to gmail.com तो यहां पर आ गया जतिन at the rate gmail.com तो ये यहां पर two जो है ये replace हो गया add symbol पर इसके बाद आ गए यहां पर दिये गया है जतिन 15 at the rate of readymail.com तो यहां पर readymail.com लिखा हुआ है यहां पर हम करना जाते हैं gmail.com तो इसको हम यहां पर replace function के दिवारा करेंगे यहां पर equal to ये लिखा place formula यूज करेंगे ये दिखो replace यहां पर आ जाएगा double click किया double click करने के बाद all text तो हमारे पास ये all text ये है यहां पर click करेंगे all text के बाद koma दिये गया है koma लगाएंगे koma लगाने के बाद आगे दिये गया है start number तो number किस number से start करना है तो इसको हम यहां पर देखेंगे यह लिखो यहां से start करना है तो ये 1,2,3,4,5,6,7,8 और ये R जो है यहां पर 9 position पर यहां से start करना है तो हम यहां पे लिखेंगे start number 9 यह लिखा 9 नाइन लिखने के बाद यहां पे फिर कोमा है तो कोमा लगाएंगे कोमा लगाने के बाद number of character कितने character हमने यहां पे replace करने है तो यह लेखो हमने यहां पे यह हमने यहां पे replace करने है तो यहां पे यह 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह 6 character यहां पे replace करने है तो हम यह लिखेंगे यहां पे 6 यह 6 लिखा 6 लिखने के बाद यहां पे comma लगाएंगे यह देखो comma आगे यह comma लगाया comma लगाने के बाद आगे लिए गया है new text तो जो new text है वो यह हम पे g दिया गया है तो g पे click करेंगे यह b4 यह cell name आ जाएगा यह देखो b4 इसके बाद bracket को बंद करेंगे bracket को बंद करने के बाद enter प्रेस करेंगे तो enter प्रेस करने के बाद यह देखो यहां पे जतिन 15 at the rate of gmail.com यह readymail.com की जगह यहां पे gmail.com यहां पे replace होके आ गया है इसके बाद आगे यहां पे दिये गया है email तो email में e जो है यहां पे small में दिये गया है e को हम यहां पे capital में करेंगे तो इसको करने के लिए हम यहां पे replace formula यूज़ करेंगे equal to यह लिखा लिखने के बाद यहां पे replace यह लिखेंगे re लिखने पे यहां पे replace यहां पे आ जाता है replace पे क्लिक करेंगे यह replace आ जाएगा अब यहां पे old text तो old text हमारे पास यह है यह cell पे क्लिक करेंगे email यह cell पे क्लिक किया A5 यह सलनेम यहां पर आ जाएगा आने के बाद कोमा है कोमा लगाएंगे कोमा लगाने के बाद यहां पर आए स्टार्ट नंबर तो नंबर किस नंबर से स्टार्ट करना है तो यह यहां पर पहला नंबर है यह तो यहां पर लिखेंगे हम one one लिखने के बाद आगे दिया गया है number of character कितने character हमने यहां पे replace करवाने है तो हम एक character को replace करना जाते है इसके बाद comma लगाएंगे comma लगाने के बाद फिर यहां पे one लिखेंगे फिर यहां पे comma लगाएंगे comma लगाने के बाद यहां पे दिया है new text तो new text जो है यह capital में ई है यह new text है यहाँपे क्लिक करेंगे यह surname यहाँपे आजाएगा V5 इसके वाद यहाँबे bracket को बंद किया हुआ है तो हम यहाँपे bracket को बंद करेंगे इसके बाद enter प्रेस करेंगे enter प्रस करने के बाद यह लिखो यह जो email यहां पे e को small में लिखा था तो यह e capital में हो जाएगी इसके बाद आगे है land तो यह यहां पे lower case में लिखा हुआ है इसको हम अपर case में replace करवाना जाते हैं तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे यहां पे click करेंगे click करने के बाद equal to यह लिखा लिखने के बाद है replace आरी लिखने पे यह replace यहां पे आ जाएगा double click किया replace यहां पे आ जाएगा old text यहां पे old text पे click करेंगे यह cell name यहां पे आ जाएगा इसके बाद फिर comma लगाएंगे comma लगाने के बाद यहां पे दिए गया start number तो किस number से start करना है, one से start करना है, one लिखा, one लिखने के बाद यहां पर comma लगाएंगे, comma लगाने के बाद आगे दिया गया है number of character, कितने character यहां पर हमने replace करवाने है, one, two, three, यह three character हैं यहां पर, तो हम यहां पर लिखेंगे three, यह three लिखा, इसके बाद आगे दिया गया है comma, यह दिखो number of character के बाद comma है, comma लगाएंगे, comma लगाने के बाद new text, तो नया यह है, uppercase में ln, तो यहाँ पे click किया, यह cell name यहाँ पे आ जाएगा, b6, b6 आने के बाद यहाँ पे bracket को बंद करेंगे, और इसके बाद enter प्रेस करेंगे, तो यह दिखो, यह जो lower case में land लिखा था, यह uppercase में land यहाँ पे replace होके आ जाएगा, अब हम यहाँ पे repeat function को करेंगे, तो repeat function का मतलब यह होता है, जैसे हमने यह data लिखा हुआ है, इसको यहाँ पे repeat करवाना, तो कितनी वार इसको repeat करवाना जाते हैं, यह यहाँ पे हम करेंगे, suppose करो यह मोहित लिखा हुआ है, इसको हम यहां पर 5 or repeat करवाना जाते हैं तो इसको repeat function के जरी करेंगे यहां पर click करेंगे यहां पर click करने के बाद equal to यह लिखा लिखने के बाद यहां पर repeat function use करेंगे यह rep यह दिखो निचे आ गया है यहां पर double click करेंगे double click करने के बाद यहाँ पे दिये गए है text तो हम text को select करेंगे जिसको repeat करवाना है तो मोहित को यहाँ पे हमने repeat करवाना है तो यहाँ पे click किया यहाँ पे cell name आ जाएगा यह देखो A3 यह A3 cell name आ जाएगा इसके बाद यहाँ पे दिये गए है comma लगाने के बाद आगे है यहाँ पे number times कि यह जो यहां पे लिखा हुआ है इसको कितनी वार यहां पे repeat करवाने जाते है वो यहां पे हम number भरेंगे तो यहां पे इसको 5 वार repeat करवाने जाते है यहां पे 5 भरेंगे इसके बाद bracket को बंद करेंगे bracket बंद करने के बाद enter प्रेस करेंगे तो enter प्रेस करने के बाद यह देखो यह मोहित है यह 1, 2, 3, 4, 5 तो यह 5 बार यहाँ पे repeat होके यहाँ पे आगया है इसी प्रकार यह आगे भी हमने यह repeat करवाने है तो यहाँ पे click करेंगे और इसको नीचे drag करेंगे यह देखो drag किया drag करने के बाद यह सब यहाँ पे 5 बार यहाँ पे repeat होके आगे यह देखो यह भी repeat होके आगया यह यह भी 5 बार यह भी 5 बार यह करने के बाद अब हम यह चाते हैं कि यह जो मोहित यहाँ पे आगया है यह 5 बार लिखा हुआ आगया है इसके बीच में यहाँ पे hyphen हो तो hyphen को हम enter प्रेस करेंगे, तो यह जो जो पहुत लिखा हुआ है, यहां पर इसके बीच में १ाईफन लग जाएगा यह पहुत जबाएगा यह जबाँ आगला नेम थे यहां पर क्रने के वाद यह जो चाहते हैं, कि यह जो यह name लिखा हुआ है, यहां पर कॉमा लगके सभी में आ जाए यहां पर double click करेंगे, double click करने के बाद यहां पर last में लिखेंगे, कॉमा कॉमा लगाने के बाद, जब enter प्रेस करेंगे तो यह जो है, यहां पर सभी में कॉमा लगके आ जाएगा यह देको enter प्रेस किया तो enter प्रेस करने के बाद यह सिंबल यह आप पे हम ने लिखा लिखने के बाद जब हम enter प्रेस करेंगे तो यह सभी नमबर यहाँ पे adds symbol से अलग हो जाएंगे enter Chris करने के बाद यह रिखो यह सबी यहाँ पे numbers यह add symbol से अलग होके यहाँ पे आजाएंगे इसके बाद आगे hash, इसको भी कॉमा से अलग करना है, यहाँ पे इसके last में दिखेंगे कॉमा दिखने के बाद enter critics करेंगे तो enter प्रेस करने के अबाद ये देखो याँ पर जितने भी याँ पर hash के symbol है याँ पर comma से यह अलग हो जाएंगे इसके बाद आगे यहाँ पर b ये दिये गया है यहाँ पर इसके last में अगर हमें ये इसको भी गौमा से अलग करना है यहाँ भी कौमा लगाएंगे enter ट्रेस करेंगे तो ये कॉमा से ये अलग हो जाएगा तो repeat function के जरीए हम यहाँ पे numbers को या text को जितनी बार चाहें उतनी बार यहाँ पे repeat करवा सकते हैं तो इस वीडियो में हमने replace function के बारे में और repeat function के बारे में जाना अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe my channel धन्यवाद